आज की रेसिपी है ब्रेट पुहा, ब्रेट पुहा बनाने के लिए हमें चाहिए दो मेडियम साइज के टमाटर जिनको मने बारी काट लिया है, दो बड़े प्यास, लंबे बारी कटे हुए, पांच ब्रेट स्लाइसिस, राई के दाने, जीरा पाउडर, रेट चिली पाउड हल्दी पाउडर, नमक, स्वात के अनुसार, करी पत्ता लीव्स, दो बारी कटी हुई हरी मिर्च, धनिया, बारी कटा हुआ दही, सबसे पहले हम ब्रेट के स्लाइसिस को कट कर लेंगे, स्क्वायर पीसिस में, ये इक्वल साइज के पीसिस होने चाहिए, कुछ इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे, अब हम दूसरी तरह लेंगे, कडाई, कडाई में हम डालेंगे, कुटिंग ओयल, आप अपनी चॉइस का कोई भी कुटिंग ओयल ले सकते हैं, इसको मैं 3-4 टेबल स्पून कुटिंग ओयल ले रही हूँ, इसको गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे, राई, वर्न टेब साथ से आठ करी लिव्स ले रही हूँ मैं यहाँ पर, अब हम इसमें डालेंगे, प्यास, और प्यास को ट्रांस्लूसेंट होने तक हम इसको कुट करेंगे, हमें गैस की फ्लेम मीडियम ही रखनी है, एक से दो मिनिट के बाद हमारा प्यास भून कर तयार हो जाएगा, देखें यह ट्रांस्लूसेंट हो चुका है, अब मैं इसमें डालूंगी, ग्रीन चिली, वारिक कर्टी हुई, इसको फिर हमें 10 से 15 सेकंड के लिए ऐसे ही चलान है, भूनना है, इसके बाद हम डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर, टमाटर के बीच को मैंने निकाल लिया था, उनको फिर कट किया है, अब हमें इसको फिर से 10 से 15 सेकंड के लिए ऐसे ही जलाना है, फिर हम इसमें डालेंगे अपने मसाले, एक टेबल स्पून हल्दी पा पाउडर, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर, और नमक स्वात के अनिसार डाल रहे हैं, एक से डेड़ मिनिट के लिए इसको ऐसे ही बूनने पर, इसके बाद हम डालेंगे इसमें दही, यह भून चुका है, अब इसमें हम डाल रहे हैं दही, यहां मैं 3 टेबल स्पून दही का यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो लेमन जूस भी इसमें डाल सकते हैं, बट मुझे दही का फ्लेवर जादा पसंद है, इसलिए मैं दही डाल रही हूँ, दही डालने से यह होग जब ब्डेट के क्रंप्स डालेंगे, तो यह मुझे अच्छे से चिपक जाएगा, यह भी आप दही डालें, तो फ्लेव को लो कर लें ताकि आपका दही मुझे ना मसाले में डाल के, यह थोड़ा लिक्वीडी हो जायंगा मसाला हमारा और इंब्रेट में इजिली चिपक देखिए हमारे पुहा अच्छे से मिक्स हो चुगा है हमारे सारे मसाले ब्रेड में चिपक चुके हैं अब हम इसमें डालेंगे धनिया बारीक कटा हुआ और इसको फिर एक से दो मिनिट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है हमारा पुहा बनकर बिल्कुल तयार हो चुका है अब मैं इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी आप इस पुहे को बनाने के लिए आप अपनी पसंद की कुभी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं और फिर मैं इसको गानिश करूँगी थोड़े से और धनिया पत्ति के साथ तो friends, I hope यह recipe आपको पसंद आई होगी अगर आई है तो like जरूर कीज़ेगा अपने friends, family members के साथ इसको share कीज़ेगा, comment कीज़ेगा और अगर आपने अभी तक मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजए अच्छी वीडियोज दिखने के लिए मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स वीडियो में तब तक लिए टेक केर बाबाई स्टे हैपी